तो गाइस इस वीडियो में हम एक two in one researchable LED light बनाने बाले हैं तो फ्रेंस ये researchable LED light से आप बहुत ही आसनी से एक mobile भी charge कर सकते हो तो इससे आप making भी बोल सकते हो, repair भी बोल सकते हो या फिर restoration भी बोल सकते हो तो प्रेंस यह सब कुछ बोल सकते हो आगे आपको वीडियो में पता चल रहेगा तो प्रेंस आभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल लेक्ट उनको पर जरूर कर देना क्योंकि आगे भी इस तरह का वीडियो आपको इस तरह पर मिल जाएगा तो प्रेंस आप जो फली आप देख रहे हो यह पूरी तरह से खराब हो गया है पहले सकरी देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या लाइड अच्छा ही या फिर नहीं तो फ्रेंट्स प्लीज वीडियो पर बंने रहना इस लाइड पर और भी कुछ गश्फर सब्चेसर असराइक जा अचे साफ कर लेते हैं और इस लाइड के सार्जिंग मअडूल का एक खास बात कि इसमें आप मोबाल भी सर्ज कर सकते हो तो तो मैं आप एक लिथियूम बैटरी का यूज़ कर रहा हूं हाँ के लिए भैटरी हो लगा कर सचार्जिंग मज़ीन उर्पर दो एयर कर दिया तो फिर्ट सैंच ऻ्पर प्लास माइनस लिखा रहता है अब कर लगाना यहाँ पर अब एक बैटरी के जगा हमें दो बैटरी लगा तो बहुत ही अच्छा होगा क्योंकि चार्ज का ब्याक अब और भी ज्यादा बर जाएगा जाएगा एक सुष पर दो और लगा देते हैं और सुष का एक और चार्जिंग मुडिल का माइनस प्रड़ा देंगे और सुष का दूसरा वाया लाइट का माइनस पॉइंट पर लगा देंगे और लाइट के जो पॉजिटिव होया रहे या नी प्लास होया उसे डायरेक्ट बैट्री का पॉजिटिव पॉइंट पर जोड़ देंगे और वेंट्स आप धाकुन को लगा देते हैं और आप आते हैं लाइट के कनेक्शन की बारी तो प्रेंट्स इसका कनेक्शन बहुत ही यज़े है जो दो आयर बहार निकला था प्लास मैनस देखकर सभी लाइट पर जोड़ देंगे और फ्रेंट्स हमारा कनेक्शन एकदम कंप्लीट हो गया और आप अंदेरा आप चला के देखते हैं और फ्रेंट्स आप देख सकते हो कितना शांदर रशनी है और फ्रेंट्स समयरा बनगे टू इन वान चार्जिंग लाइट जिसमें हम मोबाइल भी सार्ज कर सकते हैं तो फ्रेंट्स प्रेंट्स प्लेश चैनल को सब्सक्राइब जोड़ करना क्योंकि सब्सक्राइब करने से और भी वीडियो आपके पंस पहुंच जाएगा मिलता है इसकी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टविक के साथ थैंक्स पर वाचिंग